जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों? आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ, जब सपने में ये तीन चीज़ दिखने लगे तो समझो काली माता तुमसे बात करने आई है, तुम्हारे पास ही है, तुम्हारे साथ ही है, बट तुम उसको समझ नहीं पा रहे हो। क्यों नहीं समझ पा रहे हो, क्या वजह है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगी। और जब काली माता किसी भी भगत के पास आती है उससे बात करने, तो उसको सपने में ये तीन चीज़ ज़रूर दिखाई देती है। तो यदि आपको भी दिखती है तो समझ लो कि आपके पास माता काली आपसे बात करने आई थी। अगर आप सबसे ज़्यादा परेशान हो, दुखी हो, माता काली को रात दिन पुकारते रहते हो, तो माता काली ज़रूर आपके पास आई थी, पर माता काली जब आई थी तो आप उसको पहचान नहीं पाए। फिर आने वाले समय में आपके साथ ऐसा हो, सपने में ये तीन चीज़ दिखाई दे, तो समझ लो कि माता काली आपके पास आएगी ही आएगी, और जब आएगी तो बात करेगी आपसे, ठीक है। तो तीन चीज़ जो सपने में दिखेगी वो मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। लेकिन बताने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe to like share comment ज़रूर कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। पहली बात, जब माता काली आपसे बात करने आएगी तो आपको सपने के माध्यम में माता काली की मूर्त दिखाई देगी, ठीक है। तो जिन व्यक्तियों को मूर्त दिखाई देती है ज़्यादातर सपने के माध्यम में, तो उनसे समझ लो माता काली बात करना चाह रही है, लेकिन उनको एक तरीका नहीं है कि भाई कैसे बात करें, तो वो भी तरीका मैं आपको आगे बताऊंगी। फ़िलहाल हम बात करते कि क्या तीन चीज़ है जो दिखती है सपने में, जिसके ज़रिए ये पता लगता है कि माता काली हमसे बात करने आई है, ठीक है। पहला तो मैंने आपको बता दिया, जब माता काली आपके पास आएगी तो आपको सपने के माध्यम में ज़्यादातर माता काली की मूर्त दिखाई देगी, मूर्ति, ठीक है, मूर्ति दिखने लगेगी। और दूसरी बात यह है, जब माता काली आपके पास आएगी तो सपने के माध्यम में आप लोगों को ज़्यादातर जोत दिखेगी जली हुई, यानी कि अपने घर के मंदिर में दिख सकती है, या फिर बाहर मंदिर में आप जोत जलाते हुए दिखे, या फिर जलती हुई जोत दिखाई दे सपने के माध्यम में, तो समझ लो कि आपके पास माता काली आएगी बात करने और आ चुकी है। मतलब समझ लो सौ में से फिफ्टी परसेंट आई है, फिफ्टी परसेंट नहीं आई है। तो पूरी तरीके से जब आएगी, जब तीनों सपने आपको जब ये सपने तीनों चीज़ सपने में दिखेगी तब पूरी तरीके से आती है, ठीक है। तो कभी भी सपने के माध्यम में आप लोगों को जोत जलती हुई दिखे, चाहे अपने घर के मंदिर में दिखे, चाहे फिर बाहर के मंदिर में दिखे, चाहे फिर कहीं और भी दिखे, कहीं भी आपको जोत जलती हुई दिखाई दे तो समझ लो काली माता आपसे बात करने आई है, ठीक है। और तीसरी चीज़ ये है कि सपने के माध्यम में आपको ये भी दिखाई देगा, जब काली माता आपसे बात करने आएगी तो ज़्यादातर आपको सपने के माध्यम में एक कन्या रूप में आपको दर्शन देती रहेगी। यानी कि जो छोटी बच्ची होती है कन्या रूप में दर्शन देती रहेगी या फिर एक औरत के रूप में देगी या फिर एक बूढ़ी औरत के। इन तीन चीज़ों में से एक ही रूप को दिखाई देता रहेगा आपको सपने के माध्यम में। तो जो भी रूप आपको सपने के माध्यम में दिखाई देता रहे आपके आने वाले समय में या फिर पहले ही दिख चुका हो तो समझ लो माता काली आपसे बात करने आई है। अब आपको क्या करना है? अब आपको तो पता नहीं चलेगा कि माता काली हमसे बात करने आई है या नहीं आई है। तो आपको क्या करना है, एक शांत कमरे में बैठना है, जो आपका खाली कमरा हो वहाँ बैठकर आपको आंखें बंद कर कर बिल्कुल अच्छे तरीके से ध्यान माता के काली की तरफ ही होना चाहिए, कहीं और ध्यान को भटकाए मत रखना, ठीक है। पहले बता देती हूँ, अगर आपको भी माता काली से बात करनी है, अगर माता काली आपके पास आई है बात करनी तो आपको भी करनी है उनसे बात। तो आपको यही काम करना होगा जो मैं आपको बता रही हूँ। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, एक कमरे में आपको रहना है, ठीक है, बैठ के ध्यान लगाना है माता काली का, आंखें बिल्कुल आपकी बंद होनी चाहिए और जो दोनों हाथ हैं आपके वैसे होने चाहिए जब हम मंत्रों का जाप करते हैं। जैसे कि हमारे अंगूठा होता है और एक वो वाली उंगली होती है, उसका गोल धारा बना के ऐसे हम बैठे रहते हैं, जैसे कि साधु संत भी बैठे रहते हैं जब ध्यान करते तो वैसे ही आपको बैठना है, वैसे ही बैठना है। और जैसे ही आप ध्यान में बैठोगे, जब आपको ये तीन चीज़ सपने के माध्यम में दिख जाएगी तो समझ लो कि काली माता आपसे बात करने आई है। तो तुरंत ही आपको इस काम को करना होगा जो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। ये काम करोगे तभी आपकी बात माता काली से हो सकती है, जब आप ये काम नहीं करोगे तो आपकी बात माता काली से नहीं हो पाएगी। तो जैसे ही आपको सपना दिखे वैसे ही आपको इस कार्य को करना है। तो बैठना है ध्यान में, ठीक है, माता काली की तरफ ध्यान लगा के। तो 10 से 15 मिनट के बाद, 10 से 15 मिनट के बाद ही माता काली आपके ध्यान में आकर घुस जाएंगी, यानी कि आपके जो मन में दिल में आकर प्रवेश करेगी माता काली। और फिर उसके बाद 10-15 मिनट बाद जो सवाल आप माता काली से करेंगे, हे माता काली मेरा ये काम है माँ, मेरा ये काम बन क्यों नहीं रहा, क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है, जो भी आप पूछेंगे, मैं तो फ़िलहाल आपको ऐसे बता रही हूँ, जो आप पूछेंगे उसका जवाब आपको 5 मिनट के अंदर ही मिलेगा, तुरंत तुरंत हाथों हाथ ही आपको उसका जवाब मिलेगा। तो इस तरीके से ही आप माता काली से बात कर सकते हैं। अगर आपको सपने में ये तीन चीज़ें दिखाई दे आने वाले समय में या पहले दिख चुकी हो तो अब दूसरी बार दिखे तो तुरंत ही इस काम को करना, तभी आप माता काली से बात कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैंने आप सभी को अच्छे से समझा दिया है। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। माता काली आपकी मनोकामना पूरी।